नमस्कार दोस्तों, फिन निफ्टी और USD INR की इस वीडियो में आप सबका स्वागत है। तो जैसा कि कल मैंने समझाया था आपको कि थोड़ा सा छोटा सा स्टॉप लॉस है, अठारह चार सौ पच्चीस के ऊपर आए तो आपने कॉल बाय ले कर लेनी है, अठारह चार सौ बारह के नीचे आए तो पुट बाय कर लेनी है। हमने यहाँ पुट बाय की नीचे भी, तो हमें क्या मिला, अठारह तीन सौ तीस के आसपास का लेवल, और यहाँ पे हमारा एक आधा एसएल भी हिट हुआ, पर फिर भी अठारह चार सौ पच्चीस से जो हमने लिया कॉल को, क्योंकि धीरे धीरे कॉन्फिडेंस क्रिएट हुआ, और जब हमारी पंद्रह मिनट की कैंडल इसके ऊपर क्लोज हुई तो यहाँ से हमने कॉल ले ली अठारह, कहाँ से, अठारह चार सौ तीस चार सौ चालीस से। तो उसके बाद हमें काफ़ी अच्छा गेन मिला, लगभग अठारह छः सौ दस। तो हमें कुल मिलाकर अगर हम ये वाला टारगेट भी लें अठारह पाँच सौ पचास का, तो यहाँ तक भी हमें कम से कम सौ सवा सौ पॉइंट का प्रॉफिट बड़े आराम से हुआ। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे हम आते हैं USD INR पर। तो कल मैंने आपको कहा ही था कि यहाँ पे बाय करना 81.60 जैसे ही आएगा, ये भी कहा था कि 81.73 टूटा तो नीचे सेल कर देना, और यहाँ पे आपने बाय करना है 81.60, और आप देख रहे होंगे यहाँ से बाइंग आई है और बहुत अच्छा हमें हमें पहला टारगेट मिल भी गया है। कौन सा, 81.73। उसके ऊपर ये वाली लाइन लगा लो, ये वाली, ये अगर फिर क्रॉस होगी तो फिर से बाय कर लेना, और फिर 82.08, 82.32, 82.45, 82.56 वापस मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपने वेट करनी है इस लाइन की, ये लाइन की निशानी है, डेली चार्ट पे जाना और यहाँ पे एक लाइन लगाना जो कि है 81.90 के आसपास। उसके बाद नीचे, नीचे का मैं आपको बताता हूँ कि अगर 81.44 टूटा तो आपने सेल करना है और नीचे फिर डिप लगाएगा रुपया 81.22 तक। तो ये था हमारा complete trade setup USD INR के मामले में। अब हम आते हैं स्टॉक्स की। स्टॉक्स में हमने कौन से ऐसे स्टॉक है जिनका चार्ट अच्छा है। सबसे पहले हम आते हैं टाटा कॉम पर। टाटा कॉम ने आज ब्रेकआउट दिया है, तो 1386 के ऊपर जहाँ जहाँ रेजिस्टेंस है वो नोट कर लो। तो रेजिस्टेंस 1417, ये उसे खोलना पड़ेगा तभी ये खुलेगा आपके सामने। 1417, 1438, 1450, 1479, 1494 और 1515, ये वाले यहाँ जहाँ रेजिस्टेंस है सारे। तो हर रेजिस्टेंस पे आपने प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। अगर 1347 टूटता है तो नीचे की ओर के लेवल खुल जाएंगे 135, 1255 और 1186। तो ऊपर दोनों तरफ के मैंने आपको लेवल बता दिए हैं कौन कौन से लेवल हैं। दूसरा जो स्टॉक है वो है इंडिगो। इंडिगो भी ब्रेकआउट देता हुआ दिखाई दे रहा है चार्ट पे, अभी ब्रेकआउट दिया नहीं है, देने वाला है। तो 2103 के के ऊपर अगर जाता है तो ऊपर हमें मिलेगा 2185, 245 और 2308। नीचे अगर 1987 टूटा तो ये मिलेगा 1853 और उसके नीचे भी है ये मिलेगा हमें 1705। मतलब ब्रेकआउट देने वाला है, इसलिए मैंने आपको ये भी स्टॉक बताया। टाटा कॉम और इंडिगो अभी इस टाइम पूरे पूरे बुलिश हैं। तीसरा जो स्टॉक है वो है हिंद कॉपर। हिंद कॉपर चाइना की इकॉनमी की वजह से काफ़ी भाग रहा है और इसने ब्रेकआउट दिया हुआ है। किसके ऊपर दिया हुआ है? 123, जिसको हम ग्रीन कर देते हैं। तो 123 के ऊपर जो जब तक है ये बुलिश है। 126, 129, 133, 137 और 141 तक के टारगेट आपको ये वाले रेजिस्टेंस है। ऊपर की ओर, नीचे की ओर जब तक ये 113 के ऊपर है तब तो ठीक है, जब 113 टूटेगा इसका तो चार्ट काफ़ी ख़राब हो जाएगा। फिर नीचे की ओर जो जहाँ जहाँ सपोर्ट है वो है 108, 103 और वन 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 हंड्रेड कम्प्लीटली सौ। तो आइए अब हम आते हैं फिन निफ्टी पर कि फिन निफ्टी में हमने क्या करना। देखिए फिन निफ्टी में जैसे कि मैंने बताया था कि 18,425 तक का डिप बाय करना है तो 18,300 की कॉल हमने ली। अब स्टॉप लॉस थोड़ा सा बड़ा रख दो, ये स्टॉप लॉस रखना है 18,345 या 18,317 ही रख लो, वो भी ठीक है। और जैसे ही ये स्टॉप लॉस टूटेगा फिर आपने अठारह पाँच सौ की पुट ले लेनी है और स्टॉप लॉस रखना अठारह तीन सौ पचास। बड़ा छोटा स्टॉप लॉस मैं हमेशा देता हूँ। नीचे की ओर अठारह दो सौ पचास का आपको टारगेट मिल सकता है। उसके नीचे जो टारगेट आपको मिलेंगे वो मिलेंगे पुट में eighteen thousand one forty five, eighteen thousand eighty और एटीन थाउजेंड फोर्टी फोर तक के टारगेट आपको इस पुट में मिल सकते हैं, बशर्ते कि ये टूटे तो eighteen thousand three one seven जैसे यहाँ आए तो फिर आपने पुट लेनी है। ऊपर की ओर क्या करना है, ऊपर की ओर 18,000, थोड़ा सा इसे नीचे कर देते हैं, अब समझ आ जाएगी आपको। कोई भी डिप आता है इस डिप को आपने बाय करना है। Eighteen thousand three hundred call, S L रखना है 18,317 का। ऊपर जो टारगेट रहेंगे 18,610, 655 और 706। सबसे पहले तो आपने यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक करना है। जिनके पास होल्ड भी है उन्होंने भी यही यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक करना है। और जैसे ही 18,706 निकलेगा फिर से कॉल बाय करनी है 18,762, 18,796 और फिर आ जाएगा 50 एमा जो कि है अठारह दो सौ तीस के आस, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ तक फिन निफ्टी भागने के चांसेस पूरे पूरे रहेंगे। यहाँ तक का एक रन मिल सकता है, उसके ऊपर भी रन रन मिल सकता है, वो भी मैं बता देता हूँ। 18,869 यहाँ पे क्या है, सारे एम ए डैम है, तो इसलिए बेहतर होगा कि यहाँ पे अपना <laughs> प्रॉफिट बुक कर लेना। इसलिए मैं कह रहा हूँ ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ तक जाएगा तो वहाँ पे रुक जाना। यहाँ पे जो कॉल बाय करोगे इसका स्टॉप लॉस जो रखना है वो रखना है 18,650, ये रहेगा आपका ऐसा 18,655। तो ज़्यादा से ज़्यादा 19,018, पर यही एम ए डैम है, इसको क्रॉस होने देंगे तभी कुछ होगा, वैसे नहीं। तो ये था पूरा ट्रेड सेटअप फिन निफ्टी USDINR और उसके साथ साथ तीन स्टॉक्स। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो ज़रूर ज्वाइन कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाइए। और उसके साथ साथ नीचे फ्री TELEGRAM CHANNEL का लिंक दिया है, वहाँ उसे ज़रूर ज्वाइन कीजिए, क्योंकि वहाँ पर भी हम टाइम टू टाइम गाइडेंस देते रहते हैं और कभी-कभी वहाँ हम ट्रेड भी दे देते हैं। और इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।